Hello everyone, you are most welcome again on my channel. आज हम बात करने वाले हैं Reader Response theory के बारे में हिंदी में। अगर आप लोगों को यही वीडियो इंग्लिश में चाहिए तो आप लोग मेरे चैनल पे चेक कर सकते हैं, आपको वीडियो इंग्लिश में भी मिल जाएगा। सो लेट्स गो अहेड। ये हैं मिस्टर रीडर। आज हम Reader Response theory के बारे में बात करने वाले हैं। ये मिस्टर रीडर हैं और ये अपना एक ओपिनियन देंगे। ये दूसरे मिस्टर रीडर हैं, ये भी अपना एक ओपिनियन देंगे या इनका ओपिनियन लेंगे। ऑलराइट, इस बुक को पढ़ने से पहले this is the same book. अब Reader Response theory में होता क्या है कि कोई एक रीडर अपना ओपिनियन देता है, उस ओपिनियन के अकॉर्डिंग हम किसी बुक को पढ़ने से पहले उस बुक को जज करते हैं कि ओके ये बुक कैसी होगी और क्या होगी। अब ऐसा नहीं है कि मैं बुक्स के बारे में ज्यादा जानता नहीं, मैंने किसी बुक के बारे में पढ़ा और मुझे वो पसंद नहीं है, मैं, मैंने कहा कि नहीं ये बुक गलत है and I don't like this book, so मेरा ओपिनियन काउंट नहीं होगा as a Reader Response theory, क्योंकि मैं एक आइडियल रीडर नहीं हूं। ओके, यहाँ पे कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हर किसी के ओपिनियन की बात नहीं हो रही है, ये एक एक्सपर्ट रीडर के ओपिनियन की बात हो रही है, एक आइडियल रीडर के ओपिनियन की बात हो रही है। नाउ अगर हम if we talk about reader, so we will say every reader's opinion is different और एवरी रीडर इज डिफरेंट। हर रीडर अलग-अलग तरह से किसी वर्क को पढ़ता है and different, uh, they give different opinion, वो अलग-अलग ओपिनियन देते हैं। So what are expectation from the text, कि हमारे जो एक्सपेक्टेशन है वो किसी टेक्स्ट से क्या है। ओके, और उसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि हम अपना ओपिनियन देते हैं, means whether it is fulfilled, क्या ये फुलफिल हुए ये ओपिनियन, और, uh, क्या इन्होंने हमें प्रॉपर तरीके से रिडायरेक्ट किया। How does the text invite a response, ये भी एक Reader Response theory में हम ध्यान रखते हैं कि किसी के ओपिनियन को क्या किसी टेक्स्ट ने किस, कितना इन्फ्लुएंस किया। ओके, ये भी इसका एक पार्ट है। सो टोटली हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, एक रीडर के रिस्पॉन्स की। किसके रिस्पॉन्स के लिए? जो उसने पढ़ा है, जो उसने ओपिनियन दिया है। अब ये ओपिनियन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जब आप किसी ओपिनियन को लेते हैं और फिर उस वर्क को पढ़ते हैं, जैसे ओके एक एग्जांपल देता हूं आपको कि एक, एक बुक थी, किसी एक राइटर ने लिखी। अब एक अच्छे क्रिटिक ने आ, इस बुक को पढ़ा, उसने इसके बारे में ओपिनियन दिया कि okay that's a very bad book, क्या इंपैक्ट पड़ेगा इस बुक पे? मीन्स ज्यादा लोग, ज्यादातर लोग नहीं खरीदेंगे इस बुक को। क्यों नहीं खरीदेंगे? वो सोचेंगे ओके इतने बड़े क्रिटिक ने जब इस बुक के बारे में लिखा है कि गलत है तो गलत ही होगी। Okay, same thing happens with a movie as well. हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मूवी थी और किसी ने देखा, हमने देखा कि ओके लोगों ने इसके बारे में क्या किया, गलत ओपिनियन दिए, तो इम्पैक्ट पड़ता है। तो Reader Response theory इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम इसे स्टडी करते हैं कि किस तरीके से क्या चीजें हो सकती हैं। ओके, और ओपिनियन कितना मैटर करता है किसी चीज के लिए। अब सेम थिंग कि किसी अच्छे रीडर ने इस बुक को पढ़ा, उसने कहा कि that's a great book, so मैं कहूंगा okay that's great book, so I must read this book, मुझे ये बुक पढ़नी चाहिए। तो होपफुली कि आपको समझ में आया होगा कि Reader Response theory है क्या। अब आपका काम क्या बनता है, ओके ये भी आपका काम है, सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और कमेंट कर लीजिए। ओके, कमेंट अगर आपको, this is my you know opinion कि आप कमेंट में ये भी लिख सकते हैं कि वीडियो हमें इतना पसंद नहीं आया क्योंकि आपका एक्सप्लेनेशन समझ में नहीं आया, तो मैं कुछ और तरीका निकालूंगा आपको समझाने का या अपने एक्सप्रेशन को ठीक करने का या जो मेरा एक्सप्लेनेशन स्किल्स हैं। ऑलराइट, तो आपका एक कमेंट जरूर बनता है आपको कैसा लगा वीडियो। तो चलिए, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो समझना है वो ये है, it's not only your opinion, alright, कि किसी जनरल एक ओपिनियन की बात नहीं कर रहे हम, but your engagement with the text, कि आप कितने इंगेज रहे उस वर्क के साथ, आपने वहां क्या-क्या देखा, आपने कितना एनालाइज कर पाए आप लोग, and does it help to understand the text, और क्या आपके ओपिनियन, आपका ओपिनियन मैटर करता है उस टेक्स्ट के अंडरस्टैंडिंग के लिए। ये थोड़ा हाई वर्जन हो गया इसका, बट होपफुली कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये पूरी थ्योरी किसके बारे में है। आप लोग बाकी videos भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि फेमिनिज्म पे ओके कल बनाऊंगा, but new criticism video you can check out on my channel, and you can check out the another video on deconstruction on my channel. Thank you for watching. Bye bye. Take care. Happy learning.